हेलो गुड मॉर्निंग। मेरे पास एक क्वेश्चन आया है कि सर मैं LOSS कर कर के बहुत परेशान हो चुका हूँ, अब क्या करूँ सर, मेरे पास बहुत कम कैपिटल बचा है, पूरा मार्केट में मैंने LOSS कर दिया है। तो उसके लिए, उनके लिए भी ये वीडियो है और आपके लिए भी वीडियो है। अगर समझ गए तो आज से आपका नुकसान होना बंद हो जाएगा। सबसे पहले तो आप BANKNIFTY में ट्रेड करना बंद कर दीजिए। सबसे पहला काम, BANKNIFTY में ट्रेड करना आज से टोटल बंद कर दीजिए, क्योंकि जो BANKNIFTY है वो बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहता है। 50 पॉइंट उसके लिए कुछ भी नहीं है, एक सिंगल कैंडल में 50-70 पॉइंट आराम से एक सिंगल कैंडल में। उससे क्या हो जाएगा, आप एसएल लगाओगे तो मैं कहूँगा एसएल मत लगाओ। क्यों? क्योंकि एसएल अगर लगाए आप, एसएल लगाने के बाद में वो हिट करके फिर आपके टारगेट के ऊपर चले जाएगा। तो, तो आप बोलेंगे सर बिना एसएल के अगर किए तो अगर नीचे चले गए मार्केट तो क्या करेंगे। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ आप BANKNIFTY में ट्रेड करना बंद कर दीजिए। आपको एक दिन में कितना पैसा चाहिए, कितने पॉइंट्स चाहिए, आप बताइए। निफ्टी सेलेक्ट कर लीजिए नए लोगों के लिए और पुराने लोगों के लिए। मेरे, मेरे हिसाब से जो 2 साल 3 साल से मार्केट में है और आज भी LOSS कर रहे हैं, मैं उनको नया ट्रेडर समझता हूँ। और इसके लिए बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप निफ्टी चूज़ कीजिए। और मैं आपको बता देता हूँ आपको एक दिन में कितना चाहिए। एक एग्जांपल बता रहा हूँ आपको मैं। 70 रुपये का कोई भी स्टॉक आप सेलेक्ट करते हो, कोई भी प्रीमियम सेलेक्ट करते हो आप, और <coughs> सॉरी 200 क्वांटिटी लिए। मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि कभी भी आप क्वांटिटी लेंगे, आपके, आपके पास जो अमाउंट है उसको आप मान के चलिए आपके पास 1 लाख रुपए है, तो ये 1 लाख रुपए को आप 4 भाग में डिवाइड करके रखिए। मैं आपको हमेशा बताता हूँ, हमेशा अगर मान के चलो आपके पास 50,000 रुपए है तो इसको आप 4 भाग में डिवाइड करके रखिए दोस्तों, 2 पुट साइड के लिए और 2 कॉल साइड के लिए। क्योंकि कभी-कभी हमें एक बार आपको लग रहा है कि यहाँ से ऊपर जा सकता है, थोड़ा सा LOSS दिख रहा है, तो वहाँ पे आप ए-, एक बार और 2 लॉट में बाय करेंगे तो सबसे बेस्ट रहेगा आपके लिए। अब मैं आपको कैलकुलेशन बता देता हूँ। मान लीजिए एग्जांपल आप निफ्टी का कोई भी प्रीमियम सेलेक्ट कर लीजिए जिसका इस 70 रुपये का उसका प्रीमियम का प्राइस चल रहा है, आपने 200 क्वांटिटी बाय की, <clears throat> एक एग्जांपल बता रहा हूँ, 200 क्वांटिटी बाय किए, आपको कितना चाहिए? एग्जाम्पल 5% आप एसएल रखिए, 10% आप टारगेट रखिए। एक एग्जाम्पल 5 रुपये का आप एसएल, सिंपल सी लैंग्वेज में 5 रुपये का एसएल रख लीजिए, 10 रुपये का वन इस टू टू का ही टारगेट रखिए, तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए।
इसमें क्या होगा बता रहा हूँ आपको मैं, एक एग्जांपल बता रहा हूँ। मान लीजिए एक एग्जांपल ये अस्सी रुपये, अस्सी रुपये गया, एग्जिट कर दीजिए। चौदह हज़ार रुपये में आपने बाय किए थे, सोलह हज़ार रुपये हो गया। एक एग्जांपल बता रहा हूँ, दो हज़ार रुपये एक दिन में बना। मान लीजिए एग्जांपल पंद्रह दिन आपने प्रॉफिट किए, तीस हज़ार रुपये हुआ। अब मान लीजिए एक एग्जांपल आप पाँच दिन लॉस किए, पाँच दिन एक एक हज़ार रुपये आपने लॉस किए, टोटल बीस दिन का ट्रेडिंग सेशन रहता है। पंद्रह दिन आपने प्रॉफिट किए, पाँच दिन लॉस किए, पाँच हज़ार रुपये यहाँ से माइनस कर देते हैं दोस्तों। देखो पच्चीस हज़ार रुपये होता है और ये पच्चीस हज़ार रुपये एक बहुत, मेरे हिसाब से एक बहुत अच्छा अमाउंट है, क्योंकि ये कई लोगों का भारत देश में कई लोगों का ये सैलरी होता है। पच्चीस हज़ार रुपये अगर आपको मिल रहा है, बारह महीने आप काम करते हैं इसी सेम टारगेट से, तो आप बना लेते हैं कितना, तीन लाख रुपए। और ये कोई छोटी अमाउंट नहीं है, मैं आपको केवल बता रहा हूँ चौदह हज़ार रुपये से आपने स्टार्ट किए थे, चौदह हज़ार रुपये से आपका कितना बन गया, तीन लाख रुपए एक साल में। तो ये छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है ये, इसको आप ध्यान में रखिए दोस्तों। लॉस किसका होता है मैं आपको बता देता हूँ। लॉस होता है दोस्तों लालची इंसान का। जो लालची होता है वही इंसान क्या करता है, लॉस करता है। तो आपको ग्रीडी नहीं बनना है, ग्रीड नहीं करना है। आपने एक दिन में दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट कर लिया, सेटअप बंद, दुकान बंद, उसके बाद अपने फैमिली को टाइम दीजिए, आप कोई दूसरा काम करिए या एंजॉय कीजिए, कहीं वेकेशंस में जाइए, कहीं घूमने के लिए जाइए, कुछ भी कीजिए, लेकिन ट्रेडिंग बंद कर दीजिए। आज के लिए आपका हो गया। क्या करते हैं जनरली, दो हज़ार रुपये प्रॉफिट हो गया, अब वो क्या सोचता है, उसको फिर क्या होता है, मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ। फिर क्या होता है, मार्केट मान लीजिए एग्जांपल ऐसे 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 करके जा रहा ऊपर। मान लीजिए यहाँ पे आपने ब्रेकआउट पे ट्रेड लिए, यहाँ तक आपने ये रिटेस्ट किया, रिटेस्ट के बाद यहाँ तक गया, यहाँ से आपने टारगेट बुक कर लिया। उसके बाद में क्या होता है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लेके वो नीचे आना चालू करता है। तो लोगों को क्या लगता है, यहाँ पे सेकेंड अपॉर्चुनिटी बन रहा है, यहाँ पे फिर से मैं बाय कर लेता हूँ। इसी चक्कर में क्या होता है, <clears throat> जनरली उसका लॉस हो जाता है। फिर वो क्या होता है, दो हज़ार रुपये प्रॉफिट किया था, उसके बाद में एक सिंगल ट्रेड में क्या हो जाता है, उसको दो हज़ार तीन हज़ार रुपये का लॉस हो जाता है। तो उसके बाद में क्या होता है, उसका अमाउंट जीरो। डेली आप जितना कम से कम ट्रेड लेंगे, मेरे हिसाब से सिंगल ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा दो ट्रेड बहुत है आपके लिए, उससे ज़्यादा ट्रेड मत कीजिए, क्योंकि आप एंड ऑफ द डे देखेंगे अगर आप पाँच ट्रेड लेते हैं, दस ट्रेड लेते हैं, कई कई ऐसे भी लोग हैं, मैं देखा हूँ, मेरे पास काफ़ी मैसेज आता है, कई लोग का जो, जो जो भेजते हैं मुझे स्क्रीनशॉट, उसमें मैं देखता हूँ पचास पचास तक भी उनका रहता है। अब आप सोचिए, जो एक दिन में पचास ट्रेड ले रहा है, एक दिन में पचास ट्रेड लिया, अगर मान के चलो एग्जांपल मैं तीस रुपए के हिसाब से भी अगर देखता हूँ तो पचास रुपये इंटू, क्योंकि ये एक बार सेल किया एक बार बाय किया, ढाई हज़ार रुपये तो ऐसे ही हो गए उसका, है ना, इंटू, क्योंकि अभी ब्रोकरेज इसमें ऐड नहीं किया हूँ मैं, एक मिनट, पचास बार बाय किया, पचास बार सेल किया, हंड्रेड हो गए। इसमें हम ब्रोकरेज ऐड कर देते हैं, ब्रोकरेज एक एग्जांपल, तो तीन हज़ार रुपये तो ब्रोकरेज चले गए आपका। तो आपने दो हज़ार रुपये बनाए थे, फिर आपने क्या किया, दो हज़ार रुपये लॉस किए, उसके बाद में क्या किया आपने, तीन हज़ार रुपये का ब्रोकरेज दे दिया। तो ऐसा करना आप बंद कर दीजिए। मैं चाहता हूँ आप प्रॉफिटेबल बने, आप केवल एक ट्रेड लें, दो ट्रेड लें, सिंगल टारगेट रखिए, पाँच परसेंट का एसएल रखूँगा, पाँच प-, दस परसेंट का target, one is to two का टारगेट रखिए आज से, और banknifty में काम करना बंद कर दीजिए। अगर आप प्रॉफ-, प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना चाहते हैं तो ये आपके लिए एक गोल्डन स्टेटमेंट है। Thank you.